हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, सत्रह हज़ार के जो उम्मीदवार हैं उनके लिए ये अपडेट बहुत ही बड़ी होने वाली है उनके रिजल्ट को लेकर। साथ ही दोस्तों, जो फार्मिस्ट के अभ्यर्थी हैं, एएनएम के अभ्यर्थी हैं या लैब टेक्नीशियन के अभ्यर्थी हैं, इन तीनों अभ्यर्थी के लिए एक सबसे बड़ा जो डाउट बना हुआ है, कट ऑफ बना हुआ है, क्योंकि आए दिनों इन चीज़ों को लेकर जो कटअप की आंकड़े हैं वो लगातार कन बढ़ते जा रहे हैं और उम्मीदवार पूरे तरह से कंफ्यूज हो चुके हैं कि आखिर जो कटअप की रेशियो शुरुआती दिन में बताई जा रही थी कि 50-55 तक जो कैंडिडेट्स को यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा डीवी के अंदर, अब जो उनकी संख्या है वो लगातार बढ़ते जा रही है। दोस्तों, आखिर क्या कारण की वजह से पहले की कट ऑफ की जो रेशियो है उम्मीदवारों द्वारा जो पोल किए जा रहे थे उसकी संख्या घट रही थी और अभी के समय वही संख्या जो है वो आगे की तरफ बढ़ रही है, जिसमें कि फार्मिस्ट के अभ्यर्थी 50 या 55 पर उनकी कट ऑफ बन रही थी, चाहे एएनएम की हो चाहे वो लैब टेक्नीशियन की हो, किसी की 40 या किसी के 45 के बीच में जो है नंबर ऑफ स्कोर बन रहे थे, कट ऑफ बन रहे थे। तो अब यहाँ पर फार्मिस्ट, यहाँ पर जो है एएनएम और लैब टेक्नीशियन की जो कटअप है वो हाई इतनी क्यों जा रही है, किस वजह से जा रही है, दोस्तों यह आप सभी को जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसके रिगार्डिंग आप सभी के लगातार यहाँ पर जो है कमेंट आ रहे हैं। पर दोस्तों, जो आंकड़े शुरुआत में तैयार किए गए थे वो आपके पोल के अनुसार ही तैयार किए गए थे, क्योंकि जिस तरह के आपके आंसर आने के बाद, जो आप सभी के कमेंट आने के बाद, जिसमें कि यहाँ पर जो 5000 या 6000 सर्वे के अंदर आपके पोल के अनुसार ही बताया जा रहा था कि इन तीनों वैकेंसी के अंदर ऐसे 5 या 6 ही परसेंट कैंडिडेट हैं जिनके 60 प्लस या 65 प्लस नंबर हैं। पर दोस्तों, वो संख्या अब जो है वो धीरे-धीरे बढ़ते जा रही है। कम से कम इसके अंदर 20 से 25 हज़ार तक पोल किए गए हैं और उस पोल के अनुसार जो कटअप निकल रही है वो इसे हाई ले जा रही है। और दोस्तों, क्या हाई होने वाला है वो मैं आप सभी को बता दूं, क्योंकि बहुत ही जल्द जो है इसकी रिज़ल्ट भी जारी होने वाली है और जिस दिन रिज़ल्ट जारी हो गया आपको यह पता चल जाएगा कि जो इसकी स्कोर है वो क्या होने वाली है। तो दोस्तों, इसी को लेकर एक अपडेट है आपके कटअप के रेशियो के नज़दीक है, वो भी प्रूफ के साथ मैं आप सभी को बताने वाला हूं, क्योंकि इस बार की जो कटअप है, क्योंकि कई जगहों पर आपको 70 प्लस या 80 प्लस फार्मिस्ट में देखने को मिला होगा, पर दोस्तों जो एक्चुअली कटअप है वो क्या है वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। बिल्कुल ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप फार्मिस्ट के अभ्यर्थी हैं तो आपके लिए, लैब टेक्नीशियन के अभ्यर्थी हैं तो आपके लिए, चाहे वो एएनएम के अभ्यर्थी हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक बड़ी संख्या का जो कटअप है वो आने वाला है। क्योंकि दोस्तों अगर कैंडिडेट के 60 प्लस 65 प्लस नंबर हैं तो वो डीवी के अंदर शॉर्टलिस्टेड हैं, पर दोस्तों डीवी के अंदर वही कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे जिनके हाई नंबर ऑफ रेशियो बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों आपको अनुभव का भी यहाँ पर नंबर मिलेगा, नॉर्मलाइजेशन के फॉर्मूले को यूज़ किया जाएगा तब भी नंबर मिलेगा। पर दोस्तों लगातार जो आंकड़े हैं जो दिखाए जा रहे हैं या उम्मीदवारों को बताए जा रहे हैं ग्रुपों के अंदर जो आप सभी के लिए जो जो पोल तैयार किए जा रहे हैं उन सभी आंकड़ों को मिलाते हुए दोस्तों जो आंकड़े बन रहे हैं वो क्या बन रहे हैं, क्योंकि कई लोगों का ऐसा कमेंट भी आ रहा है कि सर हमारे सत्तर प्लस नंबर जो दिखाए जा रहे हैं पर शुरुआती दिन में यहाँ पर पचपन प्लस कहा जा रहा था। तो दोस्तों वो आंकड़े और इस आंकड़े में क्या अंतर हो रही है, कैसे हो रही है, वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। और दोस्तों इस बार जो मैं आप सभी को कटअप बताने वाला हूँ वो एग्जैक्टली मान सकते हैं, अगर उसके बीच आपका नंबर है एक या दो नंबर के अगर रेशियो के अंतर में ही वो कटअप की जो रेशियो है वो तैयारी की जाएगी और आप सभी को डीवी के अंदर हंड्रेड परसेंट शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। पर दोस्तों आप सभी के लिए यह कटअप होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरह से आगे की संख्या बढ़ रही है, पर दोस्तों वह संख्या अब जो है पूरे तरह से थम चुकी है। जितने भी उम्मीदवारों को पोल करना था उन्होंने पोल कर चुका है और हर जगह से आप सभी को कुछ ना कुछ ऐसी अपडेट मिली है। तो दोस्तों रिजल्ट कब आएगी, यहाँ पर फार्मिस्ट, लैब टेक्नीशियन और एएनएम की जो कटअप है वो क्या जाने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको हायर कटअप की बता देता हूँ कि जो जाने वाली है सबसे पहले फार्मिस्ट के लिए जाने वाली है, फिर दोस्तों उसके बाद आप सभी के लिए एएनएम की और सबसे लो ग्रेड में जाएगी तो यहाँ पर दोस्तों जाने वाली है लैब टेक्नीशियन की। वो मैं आप सभी को दोस्तों सीधा सीधा क्लियर एकदम कट में एक बार के कटअप के रेशियो के अनुसार बता देता हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है कि जिस तरह से जनरल सेलेक्ट हो रहे थे या ओबीसी सेलेक्ट हो रहे थे या एससी या एसटी के कैंडिडेट सेलेक्ट हो रहे थे, तो उनकी कटअप की रेशियो इन तीनों वैकेंसी के अंदर क्या जाने वाली है, इन तीनों पोस्ट के अंदर क्या जानी है, वो मैं आप सभी को फुल्ली एक बार में बताने वाला हूँ। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए कि अब जो हाईएस्ट कटअप बन रही है फार्मिस्ट की वो क्या बन रही है, क्योंकि वो दोस्तों यहाँ पर 65 प्लस बन रही है। क्योंकि अगर आपके 65 प्लस है दोस्तों यहाँ पर कैटेगरी वाइज, या तो आप इस वैकेंसी के लिए शॉर्ट लिस्टेड होंगे, क्योंकि दोस्तों जो संख्या है वो इस पर आकर पूरे तरह से रुक चुकी है, या कई लोगों का यह भी कहना है कि 70 प्लस जा सकती है। पर दोस्तों कई सारे भर्तियों में अभी आपने रिसेंटली देखा होगा कि जिसमें कि 10 लाख फॉर्म भरे गए थे, जिसमें कि डीवी के अंदर यहाँ पर सिर्फ अढ़ाई हज़ार कैंडिडेट को सेलेक्ट किया और जिसके अंदर जितने पोस्टेड थी उस पोस्ट के अनुसार भी यहाँ पर एक गुना अभ्यर्थियों को डीवी के अंदर सेलेक्ट किया गया। तो आप सोच सकते हैं कि किस रेशियो से उठाया जा रहा है, किस रेशियो पर लाकर उम्मीदवारों को तोड़ा भी जा रहा है, उनकी संख्याओं को।
ये भी दोस्तों आप सोच सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों जो कटअप यानी कि जो फार्मिस्ट की कटअप जाएगी वो 65 प्लस जाने वाली है। इसी से अंक के आप कैटेगरी वाइज जोड़ लीजिए कि जो संख्या है वो कितने जाने वाली है। ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो अगर 50 58 आपके हैं तब आप इस कैटेगरी वाइज सेलेक्ट होंगे। ईडब्ल्यूएस के हैं तो यहाँ पर आपके जो है 60 प्लस नंबर रहें तब आप सेलेक्ट होंगे। एससी के कैंडिडेट हैं तो अगर आपके पास जो है 45 है तब आप सेलेक्ट होंगे। एसटी के कैंडिडेट्स के लिए आप उससे भी लो ग्रेड मान सकते हैं कि उनके पास कितने कटअप होंगे, तब वो इस कैटेगरी वाइज के सेलेक्ट होंगे बत्तीस से तैंतीस परसेंटों पर। फार्मिस्ट, लैब टेक्नीशियन, इसी के रिगार्डिंग आप जोड़ सकते हैं कि जो एएनएम की जो वैकेंसी है, जो पोस्ट है, जिसमें कि आप सभी के जो कटअप हैं वो 50 प्लस जा रहे हैं। दोस्तों आप ये सकते हैं कि अगर जिस कैंडिडेट के 50 प्लस हैं वो डीवी के अंदर 100 परसेंटेज शॉर्ट लिस्टेड होंगे। अगर आप लैब टेक्नीशियन के अभ्यर्थी हैं तो लैब टेक्नीशियन के दोस्तों यहाँ पर 45 या 46 प्लस जाने के चांसेस भी आई रही हैं। तो आप सोच सकते हैं कि दोस्तों जो संख्या है वो लगातार कितनी बढ़ते जा रही है और इसी को लेकर उम्मीदवार कंफ्यूज हैं, क्योंकि दोस्तों आप सभी कुछ ज़्यादा दिन कंफ्यूज नहीं रहा है। इस रेशियो के आंकड़े पर दोस्तों अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो इस बार आप कैटेगरी वाइज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर सेलेक्ट होंगे और यह जो परिणामें हैं वो भी बहुत ही जल्द, क्योंकि दोस्तों जनवरी के एंड तक या थर्ड या फोर्थ वीक तक यह फाइनली हो चुका है कि जो इसकी परिणामें हैं वो यहाँ पर जारी कर देने वाले हैं। तो थोड़ा सा टाइम दोस्तों और वेट करना है और इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आएगी कटअप को लेकर या इसके शॉर्टलिस्टेड को लेकर या जो भी इंफॉर्मेशन को लेकर, वह सारी चीज़ आप सभी के साथ शेयर की जाएगी हमारे चैनल study zone के माध्यम से। तो दोस्तों अभी के लिए ये अपडेट निकल कर आ रही थी जो आप तक शेयर किया गया। इसके रिगार्डिंग और कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके हमारे चैनल study zone से पूछ सकते हैं और हमारे चैनल study zone को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।